करनाल में सनातन धरम मंदिर के सामने कुंचप्रा रोड पर आशिरवाद एडवांस हार्ट लंग एंड क्रिचिकल केर सेंटर का शुभारम हुआ यह होस्पिटल में आत्या धूनिक सी विधाओं से लबरेज है होस्पिटल के डॉक्टर अभिशेक गुप्ता ने जानकारी देते हुए बताया कि करनाल के लिए एक नया क्रिचिकल सेंटर बनाया है जिसमें 30 बैड लगे हुए है करनाल में इस परकार का सेंटर ना होने की व और चंडिघड से भेतर सुविताएं उपलब्द करवाई जाएंगे उन्होंने आगे बताया कि यहां पर दिल के मरीजों का भी इलाज किया जाएगा इस दोरान डॉक्टर अभिशेक गुप्ता ने बताया कि हरीदे घात से बचने के लिए हमें बाहर का खाना खाने से हमारे को बताना चाहेंगे कि क्या कुछ फैसल्टी यहां पर प्रवाइड करवाई जाएंगे नमशकार करनाल के लिए एक नया हमने काड़ेक सेंटर बनाया है यहां पर तीस बैड का एक हॉस्पिटल है जिसमें एडवांस कैट लैब है यूएस की जी कंपनी की इसमें एं स्टाफ हमने हमारे कैटलैब टेक्नीशन है मनीश जी यह फोटिस वसंदकुन से आये हैं और इसके लावा हमारे पास टीम है नर्सिंग स्टाफ है जो मेरे साथ पहले मेरे सेंटर पे रोतक में काम करता है वो सारा यहां पर स्टाफ आया है मेंली इसमें दिल का इलाज किया जाएगा इसके लावा आईस्यू है वेंटिलेटर है कोई भी पेशन जिसको आईस्यू है वेंटिलेटर की आवशकता है उसको यहां पर इलाज किया जाएगा दिल के मरीज है कोई हिर्दे गात है किसको हिर्दे की धड़कन तेज चल रही उल्टी बेचैनी इस तरह के अगर लक्षन है तो उसको हम यहाँ पे देखेंगे मेरा में संदेश यही है कि हिदेगात से बचने के लिए हमें अच्छा खाना अच्छा रहन सेन सब इस्तमाल करना चाहिए इसके लिए रोज सेर करनी चाहिए भार का खाना कम से कम खाना चाहिए पीजा बर्गर ये सारी चीज़े अवाइड करनी चाहिए घर का बनावा सारे चीज़ खा सकते हैं इसके लावा एक फल जो भी मौसमी है ये रोज खाना चाहिए करनाल में अभी तक इस तरह का कोई काडेक सेंटर नहीं है करनाल की जंता यहाँ पे से दिल्ली या चंडीगर जाती है मैंने कई बार देखा है अक्सर लोग फोटीस मेदानता मैक्स का नाम लेते हैं मेरे हाँ पे पहले भी रिष्टेदार थे उन्होंने बताया कि हम फोटीस ले जा रहे हैं मैक्स ले जा रहे हैं तो मुझे बड़ा दुख होता था कि मैं एक काडियोलजिस होते वे जो मैं सब कुछ स्विधाय दे सकता हूं वो होते वे भी मैं नहीं दे पा रहा हूं सब्सक्राइब के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैं रहने वाल